हर किसी के मन में ये चाह होती है कि वो किसी भी एज में पहुंच जाए फिर भी वो younger दिखे। और younger कैसे दिख सकती है दोस्तों, कुछ टिप्स फॉलो करके आप younger दिख सकती हैं। आज की वीडियो आप सभी के लिए है, बहुत ध्यान से आप वॉच करिएगा। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आप सलवार सूट कुछ इस टाइप, इस टाइप से अगर आप सलवार सूट आप वेयर करती हैं इक्वल साइज के इक्वल कलर के जैसे, तो आप younger नहीं लग सकती हैं दोस्तों। इसकी जगह पे अगर आप कोई फ्रॉक वेयर करती हैं, स्कर्ट टॉप वेयर करती हैं तो आप youngerlook आप पा सकती हैं, ठीक है। और अगर आप सूट ही पहनना चाहती हैं तो आप कुछ इस टाइप से सूट वेयर करें, जैसे कि आप प्लाजो सूट वेयर करें या फिर चूड़ीदार सूट आप वेयर करें जिसमें आप स्लिम भी दिखेंगी और आपको काफ़ी ज़्यादा younger दिखने में फ़ायदा मिल सकता है दोस्तों। और अगर आप जैसे दुपट्टा वेयर करती हैं तो इस तरह से आप दोनों साइड से आप दुपट्टा ऐसे वेयर मत करें। अगर आप साइड से दुपट्टा वेयर करेंगी और आप ऐसे खुला दुपट्टा वेयर करेंगी तो आप younger दिखेंगी। बात आती है सूट पहनने की। अगर आप सूट जब चॉइस करती हैं तो आप प्लेन सूट आप चॉइस ना करके आप बटन वाले सूट चॉइस करिए दोस्तों, जिनमें आगे फ्रंट में बटन लगे हों तो आप younger दिखेंगी। ओके, अब आपकी हेयर स्टाइल की बात आती है तो हेयर स्टाइल में अगर आप मिडिल जब आप मांग निकालती हैं, बीच की मांग निकालती हैं तो आप younger नहीं लगेंगी, आप काफ़ी एज की लग सकती हैं। उसकी जगह पे अगर आप साइड की मांग निकालती हैं तो आप बहुत ही अच्छी लगेंगी, younger दिखेंगी और ब्यूटीफुल भी लगेंगी। आपको जो लुक है बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर आप पोनी करती हैं तो हाई टेल पोनी करिए दोस्तों, क्योंकि हाई टेल पोनी आपको younger दिखने में, आपको स्मॉल दिखाने में बहुत ही मदद करती है। यही उसी जगह पे अगर आप लो टेल पोनी करती हैं तो आप younger नहीं लगेंगी दोस्तों, आप काफ़ी एज की लग सकती हैं दोस्तों। आप स्क्रीन पे भी देख सकती हैं। ओके, अब बात आती है अगर बिंदी आप लगाती हैं तो आप ब्रॉड बिंदी को अवॉइड करें, क्योंकि ब्रॉड बिंदी अगर आप बड़ी बिंदी अगर आप लगाती हैं तो आपका चेहरा काफ़ी बड़ा लगता है और काफ़ी एज का लगता है। तो इसी जगह पे अगर आप छोटी बिंदी लगाती हैं तो बहुत ही सुंदर लगेगी दोस्तों, ठीक है। अब फुटवेयर की बात करते हैं तो फुटवेयर में अगर आप स्लीपर में अगर डालना चाहती हैं फ्लैट में तो आप कुछ इस टाइप के स्लीपर आप डालें जो आपको काफ़ी मदद करेंगे, आपको younger दिखाने में मदद करेंगे। और आप इस तरह के फ्लैट स्लीपर को आप अवॉइड करें तो अच्छा ही रहेगा, ठीक है दोस्तों। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अगर आप फ्लैट में पहनना चाहती हैं तो इस टाइप के स्लीपर्स आप चूज़ करें तो आप younger दिखने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। ओके दोस्तों, और आपका पोस्चर भी बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है कि आप younger लगने में, ठीक है दोस्तों। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप जब भी खड़ी हो या बैठे तो आप बिल्कुल स्ट्रेट पोस्चर में बैठें, जिससे आप younger दिखेंगी, आप एक्टिव लगेंगी, आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगी दोस्तों, ठीक है। जब भी बैग लेके चले आप तो हैवी और बड़ी बैग को अवॉइड करके आप शॉर्ट बैग चूज़ करें और लॉन्ग बेल्ट की बैग चूज़ करें दोस्तों, तो आप younger दिखेंगी, आपको younger दिखने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी दोस्तों। इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। ओके, वीडियो में बताए गए जो टिप्स हैं उनको फॉलो करके आप younger दिख सकती हैं, आप गुड लुकिंग दिख सकती हैं दोस्तों। तो आज की वीडियो आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.